हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कार्बन अणु का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम देखेंगे। यहाँ हम देखते हैं कि कार्बन ए का electronic configuration one s two, two s two, two p two है और कार्बन बी का भी same one s two, two s two, two p two है। इसका दोनों के अणु का कॉन्फ़िगरेशन के के two sigma two s two, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन सिग्मा ऑर्बिट में गए हैं, फिर सिग्मा स्टार टू एस दो इलेक्ट्रॉन सिग्मा स्टार में, उसके बाद पाई टू पी वाई में दो इलेक्ट्रॉन, पाई टू पी वाई में दो इलेक्ट्रॉन और पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई इसको कहेंगे। इसके बाद बाकी के ऊपर के ये सब ऑर्बिटल खाली हैं। बॉन्ड ऑर्डर इसका क्या होगा, हाफ सिक्स, जितने बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन हैं दो टू एस में और चार इलेक्ट्रॉन पाई में, तो six minus two anti bonding electrons हैं, तो ये टू एंटी बॉन्डिंग, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आपका हो जाएगा one by two, six minus two is equal to two. इसके बाद हम नाइट्रोजन का अणु देखेंगे। नाइट्रोजन के अणु को बनाने के लिए परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one s, one s two, two s two, two p three ये होगा। यहाँ पर देखते हैं ये वन एस को तो हमने नीचे लिख दिया, इसको हम के के कॉन्फ़िगरेशन से दिखा देंगे। इसके बाद आप देखोगे कि नाइट्रोजन का बंध क्रम यहाँ पर तीन है। कैसे आ रहा है, टू एस में आप देखते हो सिग्मा टू एस में दो electron, sigma anti bonding two s में दो इलेक्ट्रॉन, फिर पाई पी एक्स और पाई पी वाई में दो दो इलेक्ट्रॉन, पाई पी जेड में दो इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर आप इस ऑर्बिटल संरचना से जो कॉन्फ़िगरेशन है वो देखते हो K K sigma two s two, sigma star two s two, pi two p x, pi two p y, pi sigma two p z. और इससे जब हम बॉन्ड ऑर्डर निकालते हैं तो हमारा बॉन्ड ऑर्डर तीन आता है, एट माइनस टू थ्री। तो नाइट्रोजन में आप देखते हैं कि नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन के रूप में पाया जाता है। नाइट्रोजन की प्रकृति अक्रिय होती है, वह बंध वियोजन ऊर्जा का मान उच्च होता है। तो 943 किलो जूल पर मोल इस अणु के सारे इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं, इसलिए ये जब सारे इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं तो ये पैरामैग्नेटिक होता है। ऑक्सीजन का स्ट्रक्चर देखते हैं, वन एस टू, ये one s two, two s two, two p four या टू पी फोर, ये आपके ऑर्बिटल्स में भर रहे हैं। के के हो गया ये सबसे पहला वन एस वाला, फिर सिग्मा टू एस में two electron, sigma anti bonding में two electron, pi p z में two electron, pi p x और पाई पी वाई में टू इलेक्ट्रॉन और एंटी बॉन्डिंग पाई में भी दो दो इलेक्ट्रॉन हमारे पाए जाते हैं। तो इस तरह से इसका ऑर्बिटल डायग्राम बनेगा। ये अनुचुंबकीय है, क्यों? क्योंकि इसमें ये अनुचुंबकीय क्यों है? क्योंकि इसमें यहाँ पर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं। दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण ऑक्सीजन अयुग्मित है। इसका बॉन्ड ऑर्डर हम देखते हैं तो आठ हमारे पास, आठ हमारे पास बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन और चार नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है, तो इससे इसका बॉन्ड ऑर्डर हमको दो प्राप्त होता है। ये ऑक्सीजन का अणु मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम हुआ। अब ऑक्सीजन टू आयन का, जब ऑक्सीजन टू अणु में एक इलेक्ट्रॉन हटाने से ऑक्सीजन टू आयन बनता है। Oxygen A one S two, two S two, two P four, B oxygen plus ion one S two, two S two, two P three, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन हटा दिया तो oxygen B one S two, two S two, two P four. अब इसका हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाते हैं तो K K sigma two S two, फिर sigma star two S two, फिर sigma two P Z two, फिर sigma two P X two is equal to pi two P Y two और pi two P X one. तो ये बनता है आपका ऑक्सीजन आयन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। आयन में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अतः यह अनुचुंबकीय प्रकृति का होता है। O two minus super oxide ion से ऑक्सीजन द्वारा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने से बनता है। O two plus one electron oxygen ion बन गया, तो इसके कॉन्फ़िगरेशन में एक इलेक्ट्रॉन बढ़ जाता है। तो यहाँ हम देखते हैं two S two anti bonding two S two sigma two P Z two pi two P Z two is equal to pi two P Y two pi two P X star two pi two P Y star one. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि पाँच आठ इलेक्ट्रॉन तो आपके एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है और पाँच इलेक्ट्रॉन एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर 1.5 होता है। इस आयन में पाई टू पी वाई आणविक कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, इसलिए ये अनुचुंबकीय होता है। इसके बाद हम ये अभी तक हमने समनाभिकीय परमाणु अणु के आणविक कक्षक चित्रण किया था। अब हम विषम नाभिकीय परमाणविक अणु का आणविक चित्रण करेंगे। इसमें हमने एग्जाम्पल लिया है CO, यहाँ पर एक कार्बन और एक ऑक्सीजन है। इन, इन, इनके आणविक कक्षक का हम किस तरह से बनाएंगे, क्योंकि विद्युत ऋणता में अंतर है, इसलिए यहाँ पर वन एस से नीचे वन एस, दोनों का वन एस, कार्बन का वन एस और ऑक्सीजन का वन एस का यहाँ पर गैप है। यहाँ पर इसकी ऊर्जा और इसकी ऊर्जा में अंतर है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कार्बन के वन एस में दो इलेक्ट्रॉन, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन और टू पी में दो इलेक्ट्रॉन। यहीं ऑक्सीजन के वन एस में दो इलेक्ट्रॉन, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन और टू पी में चार इलेक्ट्रॉन। अब हम देखते हैं कि जो के के है वो तो दो एंटी बॉन्डिंग और दो नॉन बॉन्डिंग से हो जाएगा, तो इसको तो छोड़ देते हैं। इसके बाद टू एस पे आते हैं, तो यहाँ पर भी दो टू एस में भी हमको दो बॉन्डिंग और दो एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिट ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन फुल हो गए। इसके बाद हम टू पी में आते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि टू पी में दो इलेक्ट्रॉन और यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन है। तो ये टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स आपके यहाँ पर बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में ही फिल हो गए हैं और एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स इसके बिल्कुल खाली हैं। तो यहाँ पर पूरा ये पेयर होकर स्ट्रक्चर बना है। तो अब इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? सबसे पहले हम देखते हैं के के, फिर सिग्मा टू एस टू, फिर sigma anti bonding two s two, pi two p two, pi two p x Y और जेड, तीनों में दो दो इलेक्ट्रॉन भरे हैं। तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई देता है कि आठ आपके बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स है और दो एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स है। इसका बॉन्ड ऑर्डर तीन है। इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए ये पैरामैग्नेटिक है, डायमैग्नेटिक नहीं है। इसी तरह से हम एनओ को देखते हैं। इसी तरह से हम एन और ओ का स्ट्रक्चर बनाएँगे। तो हम क्या देखते हैं, एन का configuration one s two, two s two, two p three है और ओ का one s two, two s two, two p four है। और इनका electronic configuration sigma two s two, sigma sigma two s two, sigma two s anti bonding two, sigma two p z two, pi two p z and two, pi two p y two, pi anti bonding two p one. तो बॉन्ड ऑर्डर क्या हो गया, यहाँ पर दो जगह आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, दो एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है, मतलब तीन एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है और बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन आपके आठ हैं। तो eight minus three two point five यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा। यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन एक पाया जाता है, इसलिए ये अनपेयर्ड है, अयुग अनुचुंबकीय प्रकृति का है। एक सिग्मा व दो पाई बंधों द्वारा ये जुड़ा होता है। इसी तरह इसका आयन देखते हैं हम, एनओ आयन। एनओ आयन में क्या है, एनओ प्लस आयन, इस आयन में उपस्थित परमाणु व आयन के इलेक्ट्रॉन विन्यास one s two, two s two, two p two, O plus ion का one s two, two s two, two p three है। Electronic configuration sigma two s two, sigma two s anti bonding two, sigma two p z two, pi two p x two, pi two p y two. तो इसका bond order one upon two, eight minus two, three आता है। ये प्रतिचुंबकीय प्रकृति का है। इसका स्थायित्व एनओ की अपेक्षा अधिक होता है, क्योंकि एनओ प्लस आयन का बंध क्रम बॉन्ड ऑर्डर तीन है, तो इसका स्थायित्व एनओ जिसको हमने देखा था, इसका बॉन्ड ऑर्डर 2.5 है, उससे अधिक होता है। तो ये आज हमने देखा कार्बन अणु का संरचना, उसके बाद नाइट्रोजन अणु की संरचना, उसके बाद ऑक्सीजन अणु की संरचना, ऑक्सीजन के आयंस की संरचना और विषम नाभिकीय परमाणु कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रो मोनोऑक्साइड और नाइट्रो मोनोऑक्साइड आयन की संरचना। तो आ, यह आज का टॉपिक यहीं पे कंप्लीट होता है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में आपको कुछ एक दो पॉइंट्स और टॉपिक्स और बच गए हैं वो बता के इस यूनिट को कंप्लीट करेंगे।